क्या स्टार्बक्स गाले और मूवीज भी बनाता है? जी हाँ, 2003 में स्टार्बक्स ने इतना पैसा कमा लिया था कि उन्होंने सोचा कि अर्सेल्स कॉफी का बिसनस क्यों करे? चलो मूवीज और गाले भी बनाते हैं और हुआ भी कुछ ऐसे हैं लेकिन इस फूरे चक्कर में उनका अटेंशन उनके मेन बिसनस यानि की कॉफी पड़ से हटने लगा 2007 तक आते आते उनका बिसनस बिल्कुल तहस्न है सोचुका था लॉयल से लॉयल कस्टमर्स भी स्टार्बक्स छोड़ करके दूर भाग रहे थे शेर्स ओल टाइम लो पड़ते इनफाट 977 ब्रांचेस इनको बंद भी करनी पड़ी लेकिन तब 2008 में इनके CEO हावर्ड शुल्च ने कमान वापस समभाली उन्होंने स्टार्बक्स के तमाम ओनर्स और फ्रेंचाइजी वालों को इखटा किया और उनको मोटिवेट किया किया आज तक जो हुआ को हुआ लेकिन आज इसे इतना बयांकर काम करते हैं कि स्टार्बक्स को वापस से दुनिया में नंबर वन कॉफी ब्रैंट मनाएंगे लोगों के लिए कॉफी का मतलब सिर्फ और सिर्फ स्टार्बक्स होना चाहिए और ये चीज डेफिनेटली काम भी करी लोगों ने इतना जादा एफ़र्ट पुट किया और आज की तारिक में सच में लोगों के लिए कॉफी का मतलब स्टार्बक्स ही हो गया है स्टार्बक्स के शेर्ड़ की प्राइसे भी ओल टाइम बढ़ने लगी और इसी के साथ में आज की तारिक में कमणी का वालवेशन एक सो बीस बिलियन डॉलर से भी सादका है ऐसे और अमीजिंग वीडियो के लिए शेल, लाइकन, सब्सक्राइब